Hello friends, welcome to creating wealth. तो आज हम बात करेंगे इंजीनियरिंग सेक्टर से एक स्टॉक के बारे में और जानेंगे कि company किन प्रोडक्ट्स में डील करती है, company के आगे क्या Future plans है और उसको देखते हुए स्टॉक का क्या Target हो सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो company का नाम है ISGEC इंजीनियरिंग और ISGEC की अगर बात करी जाए तो इसके बिजनेस एरियाज जो है काफी अच्छे खासे जो है सेक्टर्स के लिए जो है company काम करती है और काफी अच्छे खासे जो है बिजनेस में जो है company इन्वॉल्व है। अगर बात करते हैं तो company का अगर बिजनेस की अगर बात करें तो एक डाइवर्सिफाई इनका बिजनेस है इंजीनियरिंग सेक्टर के अंदर। और अगर बात करें तो इनका जो बिजनेस मॉड्यूल है उसको देखेंगे तो आप ISGEC जो है मैन्युफैक्चरिंग करती है process equipment, presses, iron and steel casting and boiler pressure part and इनका जो ईपीसी पोर्टफोलियो है उसके अंदर उसके अंदर जो है कुछ प्रोजेक्ट है, जैसे इनके कुछ टन के प्रोजेक्ट हैं जो सेटअप करते हैं boiler, power plant, sugar plant, distillery, air pollution control equipment, civil construction and factories, industrial water treatment facility and bulk material handling facilities. तो इनके जो बिजनेस है दो पार्ट्स में जो है इनके बिजनेस जो है बटे हुए हैं, एक मैन्युफैक्चरिंग एंड प्रोजेक्ट बिजनेस। तो इस तरीके से जो है इनके दो मॉड्यूल हैं बिजनेस के, दो सेगमेंट हैं। अगर बात करेंगे हाफ ईयरली के हिसाब से तो देख सकते हैं कि हालांकि उस हिसाब से तो देखो, वैसे अगर मैं आपको जो है आगे इनकी जो परफॉर्मेंस रखूंगा तो परफॉर्मेंस बहुत ही मतलब गड़बड़ जो है आती हुई दिखी है। यहाँ पे अगर बात करेंगे ऑर्डर बुक की, ऑर्डर बुक इनकी जो है एक अच्छी खासी ऑर्डर बुक है, अभी भी देख सकते हैं आप 75,000 मिलियन के आसपास की जो है ऑर्डर बुक है। और अगर एट अ ग्लांस अगर लेते हैं तो डाइवर्सिफाई हेवी इंजीनियरिंग company है एंड साथ के साथ बैलेंस शीट अच्छी खासी है, स्ट्रॉन्ग ह्यूमन कैपिटल मौजूद है, हाईली एक्सपीरियंस मैनेजमेंट टीम जो है मौजूद है एंड ग्लोबल रीच भी है। तो प्रेजेंस है इनकी 90 मैंने अक्रॉस कंट्रीज में 6 कॉन्टिनेंट्स के अंदर। एंड uh, 1933 से जो है company जो है एस्टेब्लिश्ड हुई है। और जब से अगर आप देखेंगे और स्टार्टिंग जो है company जो है शुगर मैन्युफैक्चरिंग company थी, as a sugar manufacturing company जो है ये स्टार्ट हुई। वहां से अगर देखेंगे तो इन्होंने इनकी जो जर्नी है, इन्होंने किस तरीके से जो है अपने आप को जो है ट्रांसफॉर्म किया है और एक डाइवर्सिफाई हेवी इंजीनियरिंग company जो है इन्होंने बना के जो खड़ी करी है। और इसमें अगर बात करेंगे तो 90% जो है इनका जो कंसोलिडेटेड रेवेन्यू जो आता है वो आता है इंजीनियरिंग प्रोडक्ट्स एंड प्रोजेक्ट से। ये काफी अच्छी खासी बात।
और यहाँ पे रिसेंटली अगर बात करेंगे तो कुछ जो इन्होंने जो इस रिसेंटली जो करके दिखाया है, जैसे 2021 में इन्होंने जो है स्टॉक को एनएसई में भी जो है लिस्ट कराया है, टर्नओवर भी इन्होंने जो है क्रॉस किया है 58,000 मिलियन का। तो पहले अगर टर्नओवर देखेंगे तो 2011 से 15 तक 30 मिलियन के आसपास था, 30,000 मिलियन, फिर इनका 58,000 मिलियन का जो है होता हुआ दिखा है। इससे पहले 20,000 मिलियन था, फिर 10,000 मिलियन भी था। तो उस हिसाब से देखेंगे तो टर्नओवर भी जो है क्रॉस हो रहा है एक अच्छा खासा, आगे जो है बढ़ने को जो है कर रहा है काम बढ़िया, मतलब जिस तरीके से अगर बात करें तो। ग्लोबल फुटप्रिंट की अगर बात करी जाए तो प्रेजेंस जो है इनकी 91 कंट्रीज के अंदर है and sales from outside India contribute इस समय जो है कर रहा है 80% total revenue in F Y twenty one. And share holding pattern में promoters, mutual fund, F I I and other सबके पास में जो है जो है शेयर होल्डिंग पैटर्न अच्छा है इनका, सबके पास में कुछ ना कुछ स्टॉक्स जो है मौजूद है। और uh, अगर क्वालिफाइड टीम की अगर बात करिए तो वेल क्वालिफाइड टीम है कंपनी के पास में। बिजनेस कैपेबिलिटी की अगर बात करें तो मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी इनके पास में एक अच्छी खासी है, हरियाणा, यूपी, गुजरात एंड यहाँ पे अगर इनके जो है सरस्वती शुगर मिल यमुनानगर में भी है इनका, हरियाणा में। तो इस तरीके से देखेंगे ईपीसी कुछ ऑफिसेज भी हैं इनके पास में, ओवरसीज फैसिलिटीज भी जो है मौजूद है कनाडा एंड फिलीपींस के अंदर। और कंपनी का जो है टेक्नोलॉजी पार्टनरशिप है काफी जो है यूएसए की company, South Africa, South Korea, Germany, तो इस तरीके से जो है इनकी एक टेक्नोलॉजी पार्टनरशिप भी काफी कंपनीज के साथ में जो है मौजूद है। ये है इनका जो अगर मॉड्यूल की अगर बात करें तो सिग्निफिकेंट बिजनेस एरिया जो है इनके ये है सारे के सारे। तो मैन्युफैक्चरिंग अगर जाते हैं तो मैन्युफैक्चरिंग में process equipment, iron and steel casting, boiler tube and panels, presses, contract manufacturing, liquefiable gas containers. And engineering and projects में अगर जाते हैं तो sugar plant भी है इनके and distilleries, air pollution control equipment भी जो है बनाते हैं, इंडस्ट्रियल boilers भी, power project, bulk material handling, building and factories, industrial waste water treatment के लिए भी जो है कंपनी काम करती है। कैटर करते हैं काफी अच्छी खासी जो है इंडस्ट्रीज को, railways, power, fertilizer, cement, mines like port and automobile, oil and gas. Mostly अगर देखेंगे तो जितनी बड़ी बड़ी जो इंडस्ट्रीज हैं उनमें से देखेंगे तो आप मोस्टली जो है इंडस्ट्रीज को कंपनी कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ कैटर करती है। तो यहाँ पे अगर बात करते हैं और इनके अगर ग्लोबल एंड डोमेस्टिक क्लाइंट्स की बात करी जाए तो एक नामी गिरामी कंपनी जो है इनको जो है ये अपने एक जो है सर्व करते हैं अपनी सर्विसेज जो है। टेक्नोलॉजी इन्फ्यूजन की अगर बात करी जाएगी तो अक्रॉस द ईयर कंपनी ने जो है काफी टेक्नोलॉजी का जो है इंक्लूजन जो है किया है, काफी पार्टनरशिप भी जो है कंपनी ने जो है की है।
काफ़ी कंपनीज के साथ में, तो ये काफ़ी अच्छा खासा है अगर देखा जाए तो। मार्केट लीडरशिप की अगर बात करी जाए तो काफ़ी जो है बिजनेस जो है इनके, और अगर बात करी जाए तो काफ़ी प्रोडक्ट इनके ऐसे हैं जहां पे इनकी जो है लीडरशिप है मार्केट में, जैसे sugar plant, CFB boilers, travelling grate boilers, liquefiable gas containers. तो इस तरीके से देखेंगे तो ये काफी अच्छे खासे जो है इनके पोजीशन पे है, नंबर वन नंबर टू पे है काफी जो है बिजनेस लाइंस इनकी। एंड कोविड नाइन्टीन के इम्पैक्ट की जिस तरीके से जो है बात चल रही थी, तो अब इन्होंने जो है बोला है कि इस समय पे जो है हमारी जो है कैपेसिटी फुल चल रही है, प्रोजेक्ट साइड पे भी जो है फुल कैपेसिटी से जो है काम किया जा रहा है। तो अब जो है वेंडर से भी जो है नॉर्मली जो है अब सप्लाई आ रही है, तो मतलब उस तरीके से मतलब अगर देखा जाए तो काफी कुछ जो है संभलने की स्थिति में जो है कंपनी आने अब लगी है। अब बात करेंगे कि कंपनी जो है यहाँ पे मैं आपके सामने इनका ऑर्डर बुक कंपोजिशन अगर रखूं तो सेक्टर वाइज देखेंगे तो सेक्टर वाइज देखें तो आप प्राइवेट सेक्टर से करीब सिक्सटी परसेंट का जो है कंपोजिशन है और रेवेन्यू जो है जनरेट होता है, ऑर्डर बुक है मतलब अभी। And PSU and government sector में जो है फोर्टी परसेंट की है। एक्सपोर्ट भी करीब करीब जो है कंपनी ट्वेल्व परसेंट का एक्सपोर्ट से है, डोमेस्टिक से देखेंगे तो एटी एट परसेंट का है जो ऑर्डर बुक अभी जो इस समय पे मौजूद है। और इंडस्ट्री सबसे ज्यादा जो है इस समय पे ऑर्डर बुक भरी पड़ी है पावर सेक्टर से, फिर refinery, sugar, railway, chemical, petrochemical, steel, cement, aluminium, others. तो यहाँ पे अगर बात करते हैं तो कुछ इन्हें न्यू ऑर्डर्स भी जो है मिलते हुए दिखे हैं, एक शुगर कंपनी से भी, कुछ ऑयल रिफाइनरी से, कुछ स्टील कंपनी से, कुछ शुगर और भी शुगर कंपनी से जो है मिलते हुए दिखे हैं। और ये जो है एथेनॉल डिस्टिलरी जो है ये काम भी जो है चल रहा है, तो यहाँ पे जो एथेनॉल प्लांट जो है ये कंप्लीट होता हुआ दिखेगा और इसमें कमर्शियल प्रोडक्शन स्टार्ट हो जाएगा एंड नवंबर ट्वेंटी ट्वेंटी वन। तो मतलब वहां से जो है इनका अब ये काम जो है स्टार्ट हो जाएगा एथेनॉल मेकिंग का। ये भी काफी अच्छा खासा है। की इन्वेस्टमेंट की अगर बात करी जाए तो प्रेजेंस जो है multi core sector spending spreading market risk है, तो यहाँ पे कंफर्टेबली प्लेस्ड है, सर्वाइव कर रहे हैं डाउन साइकिल में भी। एंड uh, यहाँ पे अगर लीडरशिप पोजीशन की बात करी जाए तो काफी बिजनेसेस इनके जो है लीडरशिप पोजीशन पे है, कंटिन्यू फोकस कर रखा है नीश टेक्नोलॉजी को लेके, ग्राफिकली डाइवर्सिफाई पोर्टफोलियो है, mitigating concern risk, concentration risk को देखते हुए, and concern constant foray into futuristic business lines. तो मतलब कांस्टेंट मतलब एक देख भी रहे हैं आगे फ्यूचरिस्टिक बिजनेस की जो लाइन है जो आगे उनकी तरफ भी जो है कंपनी ने नजर अपनी जो है बना रखी है। इन सबको अगर देखा जाए तो अगर इस हिसाब से अगर देखा जाए जिस तरीके से कंपनी ने जो है अपने आप को जो प्रेजेंट किया है उस हिसाब से अगर देखा जाए तो कंपनी एक बहुत ही मतलब एक साउंड प्रूफ साउंड साउंड क्वालिटी वाली जो है कंपनी है। और जिस तरीके से मार्केट में या जिस तरीके से इंडिया के अंदर जो एयर पॉल्यूशन को लेके जो है एक बढ़ रही है, जो मात्रा जो बढ़ रही है, उसको देखते हुए मुझे लगता है इनको कुछ ऑर्डर जो है आगे मिलने चाहिए। एथेनॉल से रिलेटेड <clears throat> इनको जो है ऑर्डर आगे मिलने चाहिए।
और भी इनके जो प्रोडक्ट हैं उन सबको देखते हुए मुझे लगता है कि इनमें जो है ऑर्डर बुक इनकी जो है और एक बढ़नी चाहिए आने वाले टाइम में। तो अगर बात करी जाए तो उस हिसाब से बहुत ही मतलब एक साउंड प्रूफ कंपनी है। और यहाँ पे अगर परफॉर्मेंस लेकिन इनकी देखेंगे तो परफॉर्मेंस जो है मैं आपके सामने जो है इसकी रखूंगा कि परफॉर्मेंस जो है इनकी कैसी आती हुई दिखी है। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगे तो आप लाइक जरूर करिएगा। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें। और नीचे दिए गए मेंबरशिप प्रोग्राम से जुड़ने के लिए आप हमें मेल या कॉल कर सकते हैं, या आप हमारे डायरेक्ट जो है टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ के जो है आप हमसे जो है कनेक्ट हो सकते हैं। तो यहाँ पे बात करेंगे पहले स्टॉक का जो टेक्निकली जिस तरीके से जो है चार्ट पैटर्न बना हुआ है उसके बारे में। तो टेक्निकली अगर देखेंगे तो स्टॉक में गिरावट काफी अच्छी खासी जो है देखने को मिल रही है। और ये गिरावट जो देखने को मिल रही है ये मिल रही है कि प्रीवियस जो दो क्वार्टर के जो रिजल्ट आए हैं उनमें एक शार्पली जो है डाउनफॉल देखने को मिला है, जो मैं भी आपके सामने जो है रखूंगा। तो यहाँ पे अगर बात करें तो स्टॉक में देख सकते हैं ये जो गिरावट जो गहरा रही है, और हालांकि स्टॉक जो है अपने लाइफ टाइम हाई को इसने अचीव भी किया था, जो प्रीवियस जो इसने लाइफ टाइम हाई जो लगाया था 2018 के अंदर उसको इसने अचीव भी किया, लेकिन वहां पे जो है स्टॉक सस्टेन नहीं कर पाया, क्योंकि जिस तरीके से डाउनफॉल आया है और प्रॉफिटेबिलिटी में उस वजह से। यहाँ पे जिस तरीके से ये फॉल जो देखने को मिल रहा है, मुझे लगता है कि यहाँ तक पहुंचते पहुंचते मतलब 556 या 550 के आसपास तक अगर ये सपोर्ट लेता है, मुझे वैसे तो थोड़ा लगता है कि यहाँ पे सपोर्ट इसको लेना चाहिए 50% के रेजिस्टेंस के आसपास, क्योंकि एक अच्छी खासी गिरावट हम देख पा रहे हैं यहाँ से। अगर देखें तो करीब करीब स्टॉक नौ सौ रुपए के आसपास से एक साढ़े पांच सौ का रह गया है, साढ़े तीन सौ पॉइंट जो है स्टॉक नीचे गिर चुका है। तो यहाँ पे हो सकता है कि यहाँ पे ये एक अपना एक सस्टेन करता हुआ दिखे, यहाँ पे ये दोबारा से जो है बेस बनाता हुआ दिख सकता है। अगर ये यहाँ पे भी सपोर्ट नहीं लेता है तो यहाँ से जो है फिर इसकी सेकंड सपोर्ट जोन जो निकल के आएगी वो निकल के आएगी फिर 480 के आसपास। 480 के आसपास फिर जो है ये सपोर्ट लेता हुआ दिखेगा। रिजल्ट बहुत ही खराब आए हैं क्योंकि सिक्स ये जो सिक्स मंथ जो होते हैं, फर्स्ट सिक्स मंथ आने वाले जो सेकंड जो हाफ क्वार्टर सेकंड हाफ जो रहेगा, फर्स्ट हाफ सेकंड हाफ दोनों जो है बिलोंग करते हैं, क्योंकि इससे जो है मार्केट पता लगा लेती है कि थोड़ा बहुत तो मतलब एक अंदाजा लग ही जाता है कि इस ईयर ऑन ईयर की जो है परफॉर्मेंस किस तरीके से जो है रहने वाली है। उसको देखते हुए यहाँ पे देखेंगे तो एक ड्रास्टिकली जो है एक अच्छा खासा जो है स्टॉक गिर रहा है और यहाँ पे इसके जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए यहाँ पे कहीं भी जो है खरीदारी करने की इसको कि एक सडनली जो है आप इसमें खरीदारी करें, और जब तक नेक्स्ट क्वार्टरली रिजल्ट ना देख लें जब तक तो मेरे हिसाब से खरीदारी बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। यहाँ पे अगर किसी ने ले रखा है तो वो एवरेजिंग का जरूर जो है इसमें कर लेना चाहिए, एवरेज अगर जो है करना चाहते हैं, लेकिन उसमें भी जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए जब तक नेक्स्ट क्वार्टरली रिजल्ट ना देख लें।
अब मैं आपके सामने जो है इनके रिजल्ट्स रखूंगा, किस तरीके से जो है इनके रिजल्ट आए हैं और कहाँ पे क्या प्रॉब्लम जो है इनको फेस करनी पड़ी है, तो वो भी हम एक बार देखेंगे। तो यहाँ पे अगर बात करते हैं तो ये अगर एरिया मैं आपको जो है बताऊं <clears throat> तो यहाँ पे आप देखेंगे तो करीब करीब इनकी ईपीएस की अगर बात करें तो यहाँ पे देखेंगे करीब 21 की ईपीएस है, स्मॉल कैप कंपनी है, 0.52 की डिविडेंड यील्ड है, 1 की फेस वैल्यू है एंड उसके हिसाब से डिविडेंड ट्रैक रिकॉर्ड भी एक बार देखना जरूरी है। हाँ, डिविडेंड ट्रैक रिकॉर्ड ठीक है इनका, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर बात करेंगे बोनस, काफी सालों पहले इसने बोनस भी दिया है। रेवेन्यू, रेवेन्यू यहाँ से देखेंगे तो ग्रोथ, अगर ग्रोथ की अगर बात करी जाए रेवेन्यू में 17-18 में सेम सा जो है रेवेन्यू आया है, फिर 19-20 में थोड़ा रेवेन्यू थोड़ा बढ़ता हुआ दिखा है, 21 में भी रेवेन्यू ठीक ठाक आता हुआ दिखा है, लेकिन ऐसी कोई ज्यादा खास परफॉर्मेंस नहीं देखने को मिली है। 19, 20, 21 की अगर बात करी जाए तो रेवेन्यू वो एक सदा सा रेवेन्यू जो है आता हुआ दिखा है। प्रॉफिटेबिलिटी, प्रॉफिटेबिलिटी में डाउनफॉल 17, फिर 18, फिर 19 और फिर 19 के बाद में फिर देखेंगे तो 20 में फिर एक थोड़ा सा स्पाइक देखने को मिला है, फिर शार्प स्पाइक जो है देखने को मिला है 2021 के अंदर। मतलब ये 4 साल का जो है रेवेन्यू की अगर बात करें तो सबसे बढ़िया जो रेवेन्यू जो प्रॉफिटेबिलिटी जो आती हुई दिखी है वो दिखी है 2021 के अंदर। ऑर्डर्स अच्छे मिले हैं, ऑर्डर्स अच्छे मिलने की वजह से जो है प्रॉफिटेबिलिटी में भी जो है इजाफा देखने को मिला है। डेप्ट, डेप्ट हालांकि कंपनी जो है कम कर रही है, लेकिन 2020 से 2021 की अगर बात करेंगे तो कुछ खास मतलब डेप्ट कम नहीं होती हुई दिखी है। अब रिजल्ट अगर बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर की भी परफॉर्मेंस अगर आप देखेंगे तो स्टॉक में कहीं भी कोई जोरदारी वाली बात नहीं दिख रही है। रेवेन्यू के लिहाज से अगर आप देखेंगे तो जून सितंबर वाले जो है, ये वाले जो क्वार्टर गए हैं, ये क्वार्टर पिछले क्वार्टरों से जो है कुछ खास एक बढ़िया क्वार्टर नहीं देखने को मिल पा रहे हैं। प्रॉफिटेबिलिटी में तो ड्रास्टिकली जो है चेंज आता हुआ दिखा है। सितंबर वाले क्वार्टर को अगर आप सितंबर से जो है अगर मिलान अगर करें, बहुत ही मतलब डाउनफॉल, एक अच्छा खासा मल्टीपल डाउनफॉल जो है देखने को मिला है। अगर हम बात करें ये वाले क्वार्टर की और इस वाले क्वार्टर का प्रॉफिटेबिलिटी को, तो ये बैठती है करीब करीब आपके 23 करोड़। 23 करोड़ को अगर आप प्रॉफिटेबिलिटी अगर मिलाते हैं यहाँ पे दो सौ बावन करोड़ से, 252 करोड़ की जो है 2021 के अंदर, और वहां पे जो है इतनी प्रॉफिटेबिलिटी आई है 2021 के अंदर। और यहाँ पे अगर बात करते हैं हम तो यहाँ पे जो है प्रॉफिटेबिलिटी आई है अभी जस्ट ओनली दो क्वार्टर के अंदर 23 करोड़। तो उसके हिसाब से मेरे को जैसा लगता है कि आने वाले जो क्वार्टर जो रहने वाले हैं, इतना ईयर ऑन ईयर मुझे नहीं लगता कि ये इतना बैल जो है परफॉर्म कर पाएंगे आने वाले 6 महीने। मुझे लगता है कि स्टॉक कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं ये रुकता हुआ दिखेगा, कंसोलिडेशन के फेज में ये जाता हुआ दिखेगा। और इतना मुझे नहीं लगता कि ड्रास्टिकली जो है स्टॉक इतना ज्यादा जो है एक अपसाइड में भी जाता हुआ मुझे दिख सकता है।
और यहाँ पे जिस तरीके से इसके जो फॉर्मेशन जो चल रहा है, ये कहीं ना कहीं स्टॉक अब एक अपनी जगह बनाएगा और जहाँ पे ये कंसोलिडेशन इसका होता हुआ दिखेगा। होपफुली हो सकता है कि कंपनी जो है आगे और एक प्रोग्रेस कुछ दिखा दे कुछ अच्छी, क्योंकि एथेनॉल का प्लांट जो है लगने इनका जो है स्टार्ट होने वाला है नवंबर के लास्ट एंड में, जिस तरीके से ये बोल रहे हैं, वहां से एक प्रॉफिटेबिलिटी जो है स्पाइक जो है आ सकता है। और लेकिन इतना स्पाइक आना थोड़ा सा एक मुश्किल मुझे जो है लग रहा है आने वाले दो क्वार्टर के अंदर। तो पॉसिबिलिटी है कि आने वाले जो दो क्वार्टर रहने वाले हैं वहां पे जो है स्टॉक में एक आपको कंसोलिडेशन का फेस देखने को मिल सकता है। अगर वाकई में नेक्स्ट क्वार्टर भी अगर ठीक नहीं जाता है तो यहाँ से और फॉल जो है संभव है। तो इसमें जो है रुझान अगर देखा जाए तो पहले नेक्स्ट क्वार्टर तक आपको मेरे हिसाब से जो है रुकना चाहिए। नेक्स्ट क्वार्टर तक रुकने के बाद में देखते हैं कि स्टॉक अब यहाँ पे आने वाले दो महीने, क्योंकि अभी दो महीने बचे हैं करीब करीब, अगर बात करी जाए तो नवंबर जो है निकलने वाला है और नवंबर अब डेढ़ महीने ही रह गया, नवंबर आधा और दिसंबर, तो अब जनवरी में फिर दोबारा से जो है रिजल्ट जो है स्टार्ट हो जाएंगे आने। इस तरीके से अगर देखा जाए तो यहाँ पे क्योंकि अभी इन्होंने स्टार्ट कर रहे हैं एथेनॉल का प्लांट जो अभी स्टार्ट होगा तो उसका रेवेन्यू इतनी जल्दी जो है जनरेट होता हुआ नहीं दिखेगा, ना प्रॉफिटेबिलिटी जो है जनरेट होगी। तो यहाँ पे ये वाला क्वार्टर सबसे ज्यादा जो है अहम है। अगर यहाँ पे अगर कहीं 40-50 करोड़ का भी अगर प्रॉफिट आता हो तो मेरे हिसाब से बड़ा मुश्किल है स्टॉक जो है जल्दी निकल पाए यहाँ से। तो ये देखने वाली बात है। तो इसको बिल्कुल अपने ध्यान में रखते हुए स्टॉक में अपना बाई सेल या होल्ड करना चाहिए। उसी तरीके से जो है इसकी परफॉर्मेंस आने वाले टाइम में जो है आपको देखने को मिलेगी। जल्दबाजी ना करें कि अगर इतना नीचे आ गया है तो यहाँ पे जो है खरीदारी कर ली जाए, थोड़ा एक क्वार्टर और देखना चाहिए, उसके बाद में कहीं जो है आप अपना एक डिसीजन लें। अदरवाइज कहीं ऐसा ना हो कि आप जो है इसमें फंस जाएं आने वाले छह महीने के लिए। तो अपना भी Analysis एक बार जरूर कर लें, उसके बाद ही स्टॉक को बाई सेल या होल्ड करें। हालांकि देखेंगे तो एक अच्छा खासा जो है इसमें प्रमोटर्स का जो है अगर बात करें तो एक अच्छी खासी जो है उनकी शेयर होल्डिंग है। शेयर होल्डिंग पैटर्न हालांकि अच्छा खासा है, उसको देखेंगे तो समरी को तो वहां पे कोई ऐसा खास मतलब प्रॉब्लम नहीं देखने को मिल रही है। एंड यहाँ पे अगर बात करेंगे तो करीब करीब साढ़े बारह परसेंट के आसपास की जो है इनकी आर हुई है। अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न के हिसाब से देखेंगे तो डीआईआई के पास में जो है Nippon Life, L N T, UTI के पास में जो है अच्छी खासी होल्डिंग जो है मौजूद है। गोल्डमैन सैक्स फंड के पास में भी एक अच्छी खासी होल्डिंग जो है मौजूद है। जिस तरीके से मैंने आपको जो है बताया कि ये कंपनी का जो है आने धीरे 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 करके जो रेवेन्यू जो इन्होंने जो ग्रोथ दिखाई है, हो सकता है कि उसको देखते हुए जो है मार्केट इसको और अपसाइड जो है दिखाए, लेकिन आने वाले छह महीने जो है ये या तो यहाँ पे जो है खड़ा रह सकता है या यहाँ पे इसकी जो है मतलब परफॉर्मेंस में कहीं ना कहीं आपको एक मतलब एक सामना करना पड़ सकता है स्टॉक के साथ में।
तो यहाँ पर रुलाने की व्यवस्था जो है बना सकता है ये। अगर इस स्टॉक से रिलेटेड अगर आपको कोई और भी क्वेरी है तो आप हमें कमेंट करके पूछ भी सकते हैं। Thank you. थोड़ा और अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए हिसाब से अगर सोच रहे हैं आने वाले दो साल तीन साल के हिसाब से, तब भी आपको जो है ये चीजें ध्यान में रखनी है कि इतना सडन फॉल और आगे क्या ये ग्रोथ उस हिसाब से जो है दे पाएगा या नहीं। हालांकि वैसे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आगे इसको जरूर आपको जो है ध्यान में रख के ही जो है स्टॉक में बाई सेल या होल्ड इसमें करना चाहिए। Thank you.